Nag Panchami ki kahani. Nag panchami ki kahani सुनते समय बीच बीच में हुंकारा भरते जाएं, एक जल का लोटा भर के रख लें और हाथ में मोठ और बाजरा लेकर कहानी सुने। बोलो नाग देवता की जय। एक साहूकार था, उसके सात बेटे व सात बहुएं थी। छह के तो पीहर था, लेकिन सातवीं बहू के पीहर नहीं था। वह गर्भवती हुई। उसके पीहर तो था नहीं जो घेवर आते। उसे घेवर खाने की इच्छा हो रही थी, सो थोड़ा सा टुकड़ा पानी भरने गई, तब घर से ले गई। पेड़ के नीचे घेवर रख दिया। उसने सोचा पानी भरकर आराम से घेवर खाऊंगी। पानी भरकर घेवर लेने गई तो वहां घेवर नहीं था। पेड़ के पास एक बाम्बी थी, उसमें एक नागिन रहती थी। वह भी गर्भवती थी। घेवर देखकर नागिन की इच्छा भी उसे खाने की हुई। उसने घेवर खा लिया और सोचा साहूकार के बेटे की बहू अगर गाली निकालेगी तो उसे काट खाऊंगी, पर अगर कुछ नहीं कहेगी तो इसको पीहर वासा दूंगी। साहूकार के बेटे की बहू ने देखा घेवर तो नहीं है, तो कहने लगी बेचारी कोई मेरे जैसी होगी सो खा गई, कोई बात नहीं। नागिन बहुत खुश हुई। उसने अपने बेटों को सब बताकर कहा कि वो इंसान का रूप बनकर जाएं और साहूकार के बेटे की बहू को लेकर आएं। नागिन के बच्चे इंसान का रूप बनाकर साहूकार के घर गए और साहूकार की पत्नी से कहा कि हमारी बहन को हम लिवाने आए हैं, सो भेजो। सास ने कहा इतने दिन कहाँ थे, पहले तो कभी आए नहीं। नागिन के लड़के ने कहा बयान जी, बाई भी हमें पहचानती नहीं, बाई जन्मी तब यानी हम नानी के थे और शादी हुई तब हम परदेश कमाने गए थे। वे लड़के बहुत से गहने, कपड़े और मिठाई अपनी बहन की सास के व जिठानियों के लिए लेकर गए। सास बहुत प्रसन्न हुई। सास ने बहू को भेज दिया। बाम्बी के पास पहुंचकर लड़कों ने कहा बहन हम सांप हैं, तुम्हारा घेवर हमारी माँ ने ही खाया था, उसने तुम्हें अपनी लड़की माना है, इस नाते तुम हमारी बहन हुई, तुम हमारी पूंछ पकड़ लो, डरना मत। वह पूंछ पकड़कर बाम्बी में चली गई। वहां उन्होंने उसे बहुत सुख और आराम से रखा। वहीं उसने एक लड़के को जन्म दिया। जब उसका लड़का थोड़ा बड़ा हुआ तब की बात है, पड़ोसन ने साहूकार के बेटे की बहू को सिखा दिया कि तू अगर तेरी माँ मेरी माँ की इतनी लाडली है तो तेरी माँ से कहना कि आज तो सांपों को दूध मैं ही पिलाऊंगी। पड़ोसन का ताना उसे सहन नहीं हुआ। वह माँ से जिद करके सांपों का दूध ठंडा करने लगी। अभी दूध ठंडा भी नहीं हुआ था कि उसके लड़के ने घंटी बजा दी। घंटी सुनते ही छोटे बड़े सब सांप दूध पीने दौड़ पड़े। दूध में मुंह डालते ही बहुत सारे सांपों का मुंह जल गया। सांप क्रोधित होकर कहने लगे हम बहन को काटेंगे। माँ ने कहा इसे मत काटो, यह तुम्हें आशीष देगी। साहूकार के बेटे की बहू बोली जियो मारा नाग नागिनी, जियो मारा खांड्या बांड्या बीर, बीर उठावे दिखनी रो चीर तो चीर तो फाटे पन खांड्या बांड्या वीर जीवता रहवे। कुछ दिन बाद पड़ोसन ने ताना मारा तेरी माँ अगर तेरा विश्वास करती तो तुझे सातवें कोठे की चाबी देती। उसने जिद करके माँ से सातवें कोठे की चाबी ले ली। ताला खोला तो देखा बाबा नाग जल में झूल रहा था। उसने कहा बाबा आप तो मेरे पिता हैं, और बोली जीवो नाग नागिनी, जीवो वासुकी नाग।
नाग देवता ने उसको नौ करोड़ का हार दे दिया। माँ ने अपने बेटों से कहा, बाई तो अब बड़े घरों में हाथ डालने लगी है, उसे घर पहुंचा दो। नागों से साहूकार के बेटे की बहू की को बहुत से गहने कपड़े दिए और ससुराल विदा कर दिया। थोड़े दिनों की बात है, उसका बच्चा झाड़ू तोड़ रहा था तो ताई ने ताना दिया, झाड़ू मत तोड़, इतना तोड़ने का शौक है तो तेरे नाना मामा के यहाँ से लाया होता। सांपों ने सुन लिया, माँ से जाकर कहा, माँ ने दो सोने के झाड़ू बनवा दिए और दो चांदी की बनवा दी और कहा, जाओ बहन को दे आओ। ताइयां देखकर जल गई, कहने लगी, इसके तो ताने मारने से धन बढ़ता है। छोटी जिठानी लकड़ी लेने गई, वहां सांप था। उसने सोचा सबसे छोटी को भेजना चाहिए, सांप उसे खा जाएगा तो मुसीबत मिट जाएगी। छोटी बहू लकड़ी लेने गई तो वहां सांप बैठा था। बोली, भैया राम राम। सांप ने झट से बिछुए दे दिए, पहनकर छमछम करती चली आई। जेठानियां देखकर जल गई। उन्होंने उसके पति को दुकान से आया तब सिखा दिया कि तेरी बहू की सांप बिच्छुओं से दोस्ती है। साहूकार का बेटा अपनी बहू से रात को कहने लगा, सच सच बता, सांप बिच्छू तेरे क्या लगते हैं जो तुझे काट खाने के बजाय गहने देते हैं? बहू ने कहा, वो तो मेरे भाई भतीजे लगते हैं। फिर उसने सारी बात अपने पति को बताई। पति ने कहा, तो क्या तेरे भाई भतीजे तुम्हें ही बुलाते हैं, कभी अपने जमाई को यानी हमें तो बुलाते नहीं। ओने कोने में छुपे सांपों ने सब बात सुन ली तो जाकर माँ से कहा। माँ ने कहा, इस बार दोनों को बुला लाओ। इंसान का रूप रखकर सांप दोनों को वह बच्चों को बुला लाए। खूब गहने कपड़े देकर उन तीनों को विदा किया। जैसा पीहर वासा का सुख बहू को मिला वैसा भगवान सबको दे, हमारे पीहर को और सासरे को सबको सुखी रखे। अब हम सुनेंगे गणपति जी की कहानी। कहानी सुनते समय बीच में हुंकारा जरूर भरते जाएं। एक अंधी बुढ़िया माई के पति, बेटा व बहू थे। वे लोग बहुत गरीब थे। बुढ़िया माई रोज गणेश जी की पूजा करती थी। एक दिन गणेश जी उससे प्रसन्न हुए और बोले कि बुढ़िया माई कुछ मांग ले। बुढ़िया बोली, मांगना नहीं आता। तब वो बोली, अपने बेटे से पूछकर मांग ले। बेटा बोला, माँ धन मांग ले। बहू ने कहा, पोता मांग ले। माँ ने सोचा ये दोनों तो अपने मतलब की बात करते हैं, क्यों ना कुछ ऐसा मांग लूं जो सबके काम आए। तो बुढ़िया माई गणेश जी से बोलती है कि हे हे गणेश जी महाराज, मुझे मांगना तो नहीं आता। फिर भी गणेश जी बोले, कुछ तो मांगता। बुढ़िया माई बोली, दिद्दा गोड्डा देवो, सोने के कटोरे में पोते को दूध पीता देखूं, अमर सुहाग देखूं, निरोगी काया देव, सभी को सुख देव। तब भगवान गणेश जी बोले, माई तूने तो सब मांग लिया, सब कुछ तो मांग लिया, पर जा, जो तूने मांगा वो भी हो गया तेरा, जो तूने नहीं मांगा वो भी तेरा हो गया, पर ठीक है ऐसा ही होगा। और अंतर ध्यान हो गए। बुढ़िया माई को सब सुख हो गया। हे गणेश जी महाराज, जैसा बुढ़िया माई को दिया वैसा सबको देना, कहते को सुनते को हुंकारा भरते को आपने सारे परिवार को देना। बोलो श्री बिंदायक जी महाराज की जय। कहानी पूरी होने के बाद हाथ के मोठ और बाजरा आपको जल के लोटे में डालकर इस जल से सूर्यदेव को अर्घ दे देना है। आप सभी को नाग पंचमी की हार्दिक शुभकामनाएं।